जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों, बीपीएससी में न्यू एग्ज़ाम पैटर्न को इसमें ला दिया गया है। इसमें बहुत सारे बदलाव किए गए हैं। इसमें जो सबसे पहला बदलाव है, प्री में 1/4 निगेटिव मार्किंग अनिवार्य कर दी गई है। उसके अलावा ऑप्शनल पेपर को अब केवल क्वालिफाइंग कर दिया गया है। तो जितने भी बदलाव हुए हैं हम इस वीडियो में जानेंगे। साथ ही साथ प्री और मेंस का सिलेबस क्या है इसके बारे में भी फुल डिटेल से इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, आपको पता चल जाएगा क्या क्या चेंज हो गया है। और इसमें मेंस में एक सब्जेक्ट और भी निबंध अलग से भी जोड़ दिया गया है। तो चलिए देखते हैं। और यदि आप पहली बार आए हैं चैनल पे तो यहाँ पर सब्सक्राइब वाला बटन है, इसको दबा लेना है और बगल में घंटे के निशान को भी दबाते हुए चलना है ताकि कोई भी वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुँचता रहे। ठीक है, तो चलिए, तो देखिए यह था अभी हाल ही में जो सरकार की तरफ से, बिहार की तरफ से जो जारी किया गया है नोटिस, तो उसमें यहाँ पर दे दिया गया है कि क्या क्या इसमें अनिवार्य किया गया है। इसके बारे में हम अभी आगे डिटेल से जानेंगे। पहले थोड़ा सा एग्जाम पैटर्न जान लेते हैं। जिनको कुछ भी नहीं पता बीपीएससी क्या है, किस प्रकार से एग्जाम होता है, उनके लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो बीपीएससी यानी कि इसका फुल फॉर्म होता है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन, यानी कि बिहार लोक सेवा आयोग है इसका नाम। इसमें सिलेक्शन के लिए 3 पैटर्न होते हैं, यानी कि तीन स्टेज होते हैं। पहला होता है prelims exam. Prelims exam 150 question आता है और 150 नंबर का रहता है। इसमें चेंजिंग किया गया है और किस प्रकार से एग्जाम होता है अभी हम आगे डिटेल से बात करेंगे। प्रीलिम्स यदि आपने क्वालिफाई कर लिया तो 10 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाता है मेंस के लिए। मेंस में पहले कुल 4 पेपर होते थे, लेकिन इसमें 5 पेपर अब कर दिया गया है बदल के। हालांकि केवल नंबर जुड़ेंगे 3 पेपर के, ठीक है, यानी कि 3 त्रिके 900 नंबर का यहाँ पर मेंस का पेपर होगा। मेंस की मेरिट बनेगी। यदि आप इसमें सेलेक्ट हो गए तो 2.5 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाता है इंटरव्यू के लिए। फाइनली इंटरव्यू होता है 150 नंबर का, 150 नहीं 120 नंबर का। तो 900 प्लस 120 यानी कि 1020 नंबर पर फाइनली मेरिट बनती है। यह तो हो गई मोटा मोटी बात। अब चलिए बात करते हैं डिटेल से। देखिए, इसमें योग्यता आपको पता ही है, ग्रेजुएशन या फिर उसके समकक्ष कुछ भी होना चाहिए। और जनरल वालों के लिए फ़ीस 600 रुपये रखी जाती है और यदि आप अदर स्टेट के हैं तब भी आपको 600 रुपये पे करना पड़ेगा। अब चलिए यहाँ पर देखते हैं प्रीलिम्स। प्रीलिम्स यानी कि प्रारंभिक परीक्षा। जनरली देखा जाता है जितने भी अलग अलग स्टेट होते हैं, जैसे यूपी हो गया, यूपी के अलावा एमपी हो गया, ठीक है, राजस्थान हो गया, इन सब में जो एग्ज़ाम होता है प्रीलिम्स में 2 एग्ज़ाम होते हैं। लेकिन बीपीएससी में केवल और केवल एक ही एग्ज़ाम होता है, जिसमें 2 घंटे की समय आपको 2 घंटे का समय दिया जाता है और कुल प्रश्न आते हैं 150 नंबर। 150 नंबर, 150 क्वेश्चन 150 नंबर के होते हैं, ठीक है। 150 प्रश्न 150 नंबर के होते हैं। क्या क्या पूछा जाता है, इसका सिलेबस क्या है, अभी हम आगे बात करेंगे। निगेटिव मार्किंग की बात करें तो हर बार इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती थी, लेकिन इसमें इस बार बदलाव करके 1/4 यानी कि 0.25 का निगेटिव मार्किंग इसमें लागू कर दिया गया है। यदि आप कोई भी क्वेश्चन गलत करते हैं तो उस पर 0.25 नंबर काट लिए जाएंगे। परीक्षा की तरीका की बात करें तो ऑफलाइन प्रकार का पेपर होता है, यानी कि पेपर और पेन पे OMR sheet पे आपको भरना होता है गोला, ठीक है। प्रीलिम्स का एग्ज़ाम हो चुका है। अब यदि आप इसमें पास करते हैं तो 10 गुना लोगों को बुलाया जाता है मेंस के लिए, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 10 गुना, ठीक है, क्या लिखा है, 10 गुना को बुलाया जाता है मेंस के लिए। तो देखिए मेंस के लिए हम आ चुके हैं। मेंस में टोटल कितने पेपर होते हैं, 5 पेपर होते हैं, 1 2 3 4 5। पहले क्या होता था, तो पहले केवल और केवल 4 पेपर होता था। इस बार नया क्या ऐड किया गया है, तो इस बार नया ऐड किया गया है निबंध को, ठीक है। निबंध को इसमें नया ऐड कर दिया गया है। और भी इसमें नया क्या हुआ है, जो ऑप्शनल पेपर है हर साल होता था 300 नंबर का, इसका मेरिट बनती थी और जिनका ऑप्शनल मजबूत होता था उनको यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता था। 300 में से लोग 250 नंबर पर 280 तक या फिर 200 से ऊपर तक नंबर पा जाते थे, ठीक है। जिनका मजबूत होता था उनके लिए फ़ायदा हो जाता था। लेकिन इस बार ऑप्शनल को केवल क्या कर दिया गया है, केवल क्वालिफाइंग कर दिया गया है 100 नंबर का, और उसमें भी टाइम 3 घंटे की बात, ठीक है, ऑप्शनल को 100 नंबर का कर दिया गया है। अब देखिए यहाँ पर पहला पेपर होता है हिंदी का। हिंदी का पेपर 100 नंबर का होता है। इसमें केवल और केवल आपको 30% नंबर लाने रहते हैं, केवल और केवल क्वालिफाइंग होता है। लेकिन यदि आपने हिंदी में क्वालिफाई नहीं किया तो सभी में फेल माने जाएंगे। उसी प्रकार यदि ऑप्शनल में क्वालिफाई नहीं किया तब भी आप फेल माने जाएंगे, ठीक है। दूसरा पेपर होता है GS1 का। GS1 का पेपर 300 नंबर का होता है और इसका नंबर मेंस में जुड़ता है। फिर इसके बाद होता है GS2 का, इसका भी नंबर मेंस में जुड़ता है। और यहाँ पर निबंध की बात करें, निबंध का भी पेपर होता है 300 नंबर का, सभी के लिए 3 आवर यानी कि 3 घंटे दिए जाएंगे। निबंध का तो यहाँ पर इन्होंने नया ऐड कर दिया है, लेकिन यहाँ पर बताया नहीं है निबंध में कितने क्वेश्चन आएंगे और किस चीज़ से संबंधित आएंगे, अभी यह क्लियर नहीं है, जल्दी क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर इस प्रकार से 900 नंबर के टोटल आएंगे, 900 नंबर ये हो गए और प्लस यहाँ पर देखेंगे 120 नंबर का फाइनली आपका होता है इंटरव्यू। तो 900 प्लस 120 यानी कि 1020 इंटरव्यू के लिए 2.5 गुना लोगों को बुलाया जाता है, यह भी याद रखिए, ठीक है। तो फाइनली 120 नंबर पर यानी कि 1020 नंबर पर आपकी मेरिट बनेगी। अब चलिए यहाँ पर देखते हैं, जो यहाँ पर नोटिफिकेशन देखेंगे, जो यहाँ पर सूचना देखेंगे, कल अभी जारी हुआ था, तो उसमें देखिए यहाँ पर दे दिया गया है क्या क्या चेंज है। तो देखिए हिंदी का 100 क्वेश्चन आएगा, परीक्षा की अवधि 3 होगी। यहाँ पर हिंदी में 30% अनिवार्य होगा और यह केवल वैकल्पिक, यह जो केवल है क्या है, केवल क्वालिफाइंग है। दूसरा पेपर जीएस पेपर 1 300 नंबर का होगा, 3 घंटा। तीसरा होगा जीएस पेपर 2 300 अंक का 3 घंटे का, ठीक है, यह दो हो गया। और यहाँ पर निबंध हो गया, यह भी 3 घंटे का, यानी कि 3 पेपर 900 नंबर का यहाँ पर हो गया। और यहाँ पर जो 4 से 37 दे रखा है, यानी कि 4 से 37 में जो वैकल्पिक पेपर है यह MCQ type आएंगे और 100 को नंबर का होगा, 3 घंटे यहाँ पर भी इसको टाइम दिया जाएगा, लेकिन यह अभी केवल क्या होगा, क्वालिफाइंग होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दे दिया। और उसके अलावा क्वालिफाइंग जो पेपर है, क्या इसमें भी निगेटिव मार्किंग रहेगी? तो इसमें अभी इन्होंने क्लियर नहीं किया है कि वैकल्पिक में निगेटिव रहेगी कि नहीं, लेकिन जहाँ तक लग रहा है इसमें भी निगेटिव नहीं रहना चाहिए। कितना परसेंट इसमें लाना होगा, तो इसमें देख लीजिए दे दिया है कि जनरल वालों के लिए 40% लाना होगा और ओबीसी के लिए 36.5% लाना अनिवार्य होगा, किस में, ऑप्शनल में। और यहाँ पर दे दिया है अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 34% और इस प्रकार से यहाँ पर दे दिया है, ठीक है। और मेगा सूची तैयार करने के लिए क्या दिया है, जीएस पेपर 1, जीएस पेपर 2 तथा निबंध, 3 पेपर पे आपकी सूची बनेगी। यहाँ पर इसको फॉर्म की ऑनलाइन डेट भी यहाँ पर बढ़ा दिया गया है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर इसका जो सिलेबस है। तो देखिए प्रारंभिक परीक्षा के लिए यहाँ पर सिलेबस क्या है, एक मिनट देखिए प्रारंभिक परीक्षा के लिए सिलेबस पहला है यहाँ पर सामान्य अध्ययन। सामान्य अध्ययन में क्या क्या आता है, तो सामान्य विज्ञान से प्रश्न आता है, <clears throat> जैसे राष्ट्रीय तथा सामान्य विज्ञान, अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाएं, यानी कि जो करंट अफेयर होता है वर्ल्ड लेवल पे, और भारत का इतिहास तथा बिहार के इतिहास की प्रमुख विशेषताएं। और यहाँ पर सामान्य भूगोल से भी प्रश्न देखने को मिलता है। या इसका यदि पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram channel Kanhaiya GS world पर आएंगे, वहाँ पर हमने पीडीएफ को डाल दिया है। सामान्य भूगोल से बिहार के प्रमुख भौगोलिक प्रभाग तथा यहाँ की महत्वपूर्ण नदियाँ, भारत तथा राज्य और आर्थिक व्यवस्था, आज़ादी के बाद बिहार की अर्थव्यवस्था के प्रमुख परिवर्तन, भारत का राष्ट्रीय आंदोलन, इसमें बिहार का भी जो योगदान है उससे संबंधित यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे।
और इसके अलावा क्या है, इसमें पूछा जाएगा सामान्य मानसिक योग्यता को जांचने वाले प्रश्न। इसमें क्या रहता है, जैसे रीजनिंग भी दे देगा, थोड़ा मैथ भी दे देगा। तो यहाँ पर दे रहा है सामान्य विज्ञान के अंतर्गत दैनिक अनुभव तथा प्रेक्षण से संबंधित <clears throat> विषय सहित विज्ञान की सामान्य जानकारी तथा परिबोध पर ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे जिसकी किसी भी सुशिक्षित व्यक्ति से अपेक्षा की जा सकती है, जिसमें वैज्ञानिक विषयों पर विशेष अध्ययन नहीं किया गया है। इतिहास के अंतर्गत विषय को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में विषय की सामान्य जानकारी पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। और यहाँ पर परीक्षार्थियों से आशा की जाती है कि बिहार की ऐतिहासिक मुख्य घटनाओं से परिचित होंगे। भूगोल विषय में भारत तथा बिहार के भूगोल पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। भारत तथा बिहार के भूगोल के अंतर्गत देश की सामाजिक तथा आर्थिक भूगोल से संबंधित प्रश्न होंगे, जिसमें भारतीय कृषि तथा प्राकृतिक संसाधनों की प्रमुख विशेषताएं सम्मिलित होंगी। भारत की राज्य व्यवस्था और आर्थिक व्यवस्था के अंतर्गत देश की राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज, सामुदायिक विकास, भारतीय योजना, बिहार के संदर्भ में संबंधित जानकारी यहाँ पर यह सब पूछे जाएंगे। ठीक है, तो यह सब हो गया प्री का, यानी कि प्रारंभिक परीक्षा के लिए यह हो गया सिलेबस। अब देखिए यहाँ पर जो मेंस परीक्षा है, तो मेंस परीक्षा के लिए सिलेबस क्या है, तो यहाँ पर ध्यान से देखिए। जैसे हिंदी हो गया तो हिंदी हमने बताया 100 नंबर का होता है, यह केवल क्वालिफाइंग होता है। 100 नंबर में निबंध 30 नंबर का, व्याकरण 30, 25 का वाक्य विन्यास और 15 का संक्षेपण, 30 30 60 और यहाँ पर 40, 100 नंबर का हो गया हिंदी का। ये से केवल क्वालिफाइंग है। और उसके बाद देखिए जीएस पेपर 1 और जीएस पेपर 2 के लिए यहाँ पर सिलेबस दे दिया है। जीएस पेपर 1 की बात करें तो इसमें भारत का इतिहास तथा भारतीय संस्कृति, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व की घटनाक्रम, चक्र और सांख्यिकी विश्लेषण एवं आरेखन जीएस पेपर 1 में आएगा। जीएस पेपर 2 की बात करें तो यह थोड़ा सा इसका सिलेबस लंबा है, आप लोग देखेंगे। जैसे भारत तथा राज्य व्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था तथा भूगोल, भारत का भूगोल, भारत के विकास विज्ञान में प्रौद्योगिकी की भूमिका और विकास। ठीक है, और इसे आप लोग रोक रोक कर डिटेल से पढ़ लीजिएगा। जीएस पेपर 2 की बात कर रहा है। अब उसके बाद जो यहाँ पर नया दिया है निबंध, ठीक है, निबंध पहले यहाँ पर ऑप्शनल देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शनल देख सकते हैं, इतना सब्जेक्ट है, जैसे कृषि विज्ञान हो गया, पशुपालन, मानव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, रसायन विज्ञान, सिविल इंजीनियरिंग, अर्थशास्त्र, विद्युत इंजीनियरिंग, भूगोल विज्ञान, इतिहास। इतने में से कोई भी आप अपना एक ऑप्शनल सब्जेक्ट ले सकते हैं। इसमें भी यह केवल 100 नंबर का रहेगा और क्वालिफाइंग रहेगा, इसका कोई मार्क्स फाइनल में नहीं जुड़ेगा। ठीक है, तो इतने में से आप कोई भी अपना एक 34 तक दिया है, कोई भी एक मेंस में सब्जेक्ट जो है आपका ऑप्शनल कोई भी ले सकते हैं।
ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जो दिक्कत आ रही है सबसे, निबंध की बात की जा रही है, निबंध, ठीक है। निबंध में क्या पूछा जाएगा और कितने प्रश्न रहेंगे, तो जैसा कि 300 नंबर का होगा तो यदि 4 प्रश्न पूछे जाते हैं तो 75-75 नंबर के 4 प्रश्न रहेंगे और 150 नंबर के पूछे जाते हैं तो 2 प्रश्न रहेंगे, लेकिन अभी यहाँ पर यह क्लियर नहीं है, ठीक है। तो निबंध के बारे में जैसे कोई जानकारी आएगी बता दी जाएगी। अब देखिए फिर फाइनली जो तीसरा स्टेज होता है वो होता है मुख्य परीक्षा के बाद यहाँ पर इंटरव्यू का। इंटरव्यू 120 नंबर का होता है और 120 और प्लस 900, ठीक है, 900 प्लस 120 पे आपकी मेरिट बनेगी और फाइनली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। यदि आपके मन में अभी भी कोई डाउट है या फिर कोई प्रश्न पूछना है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और चलिए मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।